साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है Amazing Kisan चैनल में। किसान साथियों, मैंने बाहर नियंत्रण का सिद्धांत आप लोगों को समझाया था, उस वीडियो को बहुत ही पसंद किया गया। दो विषयों पर मेरी वीडियो बहुत पसंद की गई, एक अमरूद की कटिंग की और एक इस बाहर नियंत्रण की। किसान साथियों, <clears throat> यहाँ पर एक समस्या उत्पन्न हुई और जो मुझे प्रश्न आए और व्हाट्सएप पर मैसेज आए तो मैं थोड़ी दुविधा में पड़ गया और मैंने उन सब प्रश्नों को इकट्ठा किया। जिस भाई का छः महीने का पौधा है वो भी कह रहा है कि जी मैं कटिंग कर दूं, जिसका दस महीने का पौधा है वो भी कह रहा है मैं कटिंग कर दूं, जिन्होंने फरवरी में कटिंग की थी और उनके फूल और कल्ले आए हुए हैं वो भी कह रहे हैं कि जी मैं भी नहीं लेना चाहता बरसात की फसल और मैं सर्दियों की फसल लूँगा, तो क्या मैं भी कटिंग कर दूं। अब ये इतना विस्तृत विषय हो चुका। जो आज का विषय है अमरूद की कटिंग, कुछ प्रश्न और उनके उत्तर। मैंने सभी प्रश्नों को इकट्ठा किया और उनको चार भागों में विभाजित किया। पहले आप ये जानिए ये चार भाग क्या हैं। पहला भाग है कटिंग क्या है, दूसरा है कि कटिंग हम क्यों करते हैं, तीसरा भाग होगा कि कटिंग कैसे करते हैं, और चौथा और अंतिम भाग इसका है कि कटिंग हमें कब करनी चाहिए। किसान साथियों, मैंने इसको दो हिस्सों में थोड़ा डिवाइड किया है। एक वे पौधे जो दो वर्ष से छोटे हैं, एक वो पौधे जो दो वर्ष से बड़े हैं। जल्दी से मैं आपको ये बता देता हूं, जो दो वर्ष से छोटे पौधे होते हैं उनमें पहली कटिंग साठ दिन बाद होती है। जब हम पौधारोपण करते हैं उसके साठ दिन बाद करते हैं। उसको हम केवल ज़मीन से दो फुट की ऊंचाई पर पहली कटिंग करते हैं। जो मुख्य शाखा होती है उसको काट देते हैं। उस मुख्य शाखा के बाद आप देखेंगे दस पंद्रह दिन के अंदर बहुत कल्ले निकलते हैं। उन कल्लों में से हम कुछ ही कल्लों का चुनाव करते हैं और वो चुनाव करते समय दो सावधानियां रखनी पड़ती है। एक तो डेढ़ फुट से, ज़मीन से डेढ़ फुट तक हम कोई भी कल्ला नहीं आने देते, उन सबको हटा देते हैं, और जो आधा फीट बचा है उसमें से हम तीन या चार कल्लों का इस प्रकार चयन करते हैं कि वो चारों दिशाओं में हो, केवल उन्हीं को हम चलने देते हैं।
उसके दो महीने बाद जब ये कल्ले करीब डेढ़ डेढ़ फीट के हो जाएंगे, डेढ़ से दो फीट के हो जाएंगे, अगर आपने सही देखभाल की, तो लगभग सितंबर या अक्टूबर के प्रथम सप्ताह में हम फिर एक बार कटिंग करते हैं और इनको हम लगभग 50% के हिसाब से काट देते हैं। तो हमें एक शाखा से कितने मिले? चार, और अगर एक ऊपर भी चल पड़ा तो वो भी रखिए पाँच। अब इनमें जब आपने इन्हें एक एक फुट से काट दिया, एक से सवा फुट तक आप काट सकते हैं, तो आपको फरवरी तक इनमें से प्रत्येक शाखा में से कम से कम चार कल्ले सर्जित होंगे। तो पाँच चौका बीस या कम से कम सोलह से बीस तक शाखाएं आपकी चलेंगी और ये एक छतरी की तरह बनता चला जाएगा। फिर फरवरी में उन कल्लों को जो आपने रखे हैं उनको फिर आप एक से डेढ़ फुट पर काट देंगे, तो उनमें से फिर एक में से चार चार निकलेंगे, तो चार में से कितने बने? सोलह, सोलह में से कितने बने? सिक्सटी फोर। तो कम से कम आपको पचास से साठ तक कल्ले शाखाएं मिल जाएंगी। और पौधा चूँकि नीचे डेढ़ फीट तक आपने एक ही शाखा रखी है तो बहुत अच्छे आपका छतरक का और उसकी शाखा इतनी मजबूत हो जाएगी कि वो किसी भी हवा वगैरह को झेल लेगा। अब आते हैं हम दो वर्ष और उससे बड़े पौधों की। किसान साथियों, जब मैंने अपने दो वर्ष के पौधों की कटिंग की थी तो मैंने विस्तार से बताया था दो तीन वीडियो में कि किस प्रकार करते हैं। लेकिन अब हम अपने मूल रूप में आ जाते हैं कि कटिंग है क्या। इसके लिए जो असली शब्द है, अंग्रेजी में इसको कहते हैं प्रूनिंग, और जब इसकी आप हिंदी देखेंगे तो इसका अर्थ होता है कटाई छटाई। तो कटिंग हम जो पौधे में अनावश्यक विस्तार होता है, बढ़वार होती है, जो अनावश्यक शाखाएं होती हैं, हम उनको काटते हैं। और इसका सिद्धांत मैंने बताया था कि हमारे पुरानी शाखाओं पर कभी फल नहीं आता, इसलिए हमें कटिंग करनी पड़ती है। तो ये कटिंग का मैंने अर्थ आप लोगों को समझा दिया। अब बढ़ते हैं दूसरे पॉइंट की ओर। दूसरा पॉइंट है कि क्यों करते हैं। किसान साथियों, जब हमने बाहर नियंत्रण की बात की थी तो हमने बताया था कि बाहर नियंत्रण का सिद्धांत है कि कभी भी अमरूद पर जो पुरानी शाखाएं हैं उन पर फल नहीं आते, तो हमें उन्हें काटना पड़ता है। तो ये यहाँ भी इसका रिलेशन है कि पुरानी शाखाओं पर जिन पर एक बार फल आ चुका उनको हम काट देते हैं। उस काटने से क्या होता है, अनावश्यक बढ़वार आपकी पौधे की रुकती है और नए कल्लों का सर्जन होता है और फूल हमेशा नए कल्लों पर ही आते हैं। इससे सबसे बड़ा फायदा क्या होता है, आप देखेंगे पौधा जितना बड़ा होगा उतनी ही उसकी नीचे से और जो मुख्य शाखाएं होती है बहुत मोटी हो जाती है।
किसान साथियों, जो भोजन आप उसको देते हैं खाद और माइक्रोन्यूट्रिएंट या सूक्ष्म तत्वों के रूप में, उसका बहुत बड़ा हिस्सा पौधे की इन शाखाओं को ही सही रखने में या उनको जीवित रखने में चला जाता है। और जितनी दूर फल होगा उतने ही कम भोजन आपके पौधे को मिलेगा। और यहीं से सिद्धांत शुरू हुआ था अमरूद की कटिंग का और आपका जो है ना फल लेने का, कि कटिंग के बाद हमें लेना चाहिए। जितना कम स्ट्रक्चर होगा और मजबूत होगा और छाताकार छत्रक की तरह होगा, छाते की तरह होगा, उतने ही आपके फल अच्छे आएंगे, ज़्यादा आएंगे और बढ़िया आपकी पहुंच अच्छी रहेगी, आपको उनका मेंटेन करने में कम आवश्यकता होगी। ये हुआ मैंने बताया कि क्यों करते हैं कटिंग। अब आइए आप कैसे करते हैं कटिंग। किसान साथियों, इसे मैंने दो भागों में विभाजित किया है। एक वे पौधे जो हमें सामान्य विधि से लगाए गए हैं, इस चीज को थोड़ा ध्यान से सुनिए। पहला जो सामान्य विधि, सामान्य विधि से मेरा मतलब है कि जो 10 बाई 10 फुट से अधिक दूरी, अर्थात 15 बाई 15 फीट, 18 बाई 18 फीट या 20 बाई 20 फीट पर लगाए हैं, उसे सामान्य विधि कहते हैं। किसान साथियों, इनकी कटिंग अलग तरीके से होती है। दूसरी होती है सघन विधि। थोड़ा सा मैं आपको सघन विधि के रूप में बताऊंगा। मेरी बहुत किसान भाइयों से बात होती है, न तो उन्होंने सघन विधि से लगाए न अति सघन विधि से लगाए। उनमें से एक मैं भी हूँ। मैंने भी जो आठ बाई पाँच पर लगाए थे, ये सघन विधि भी नहीं है और अति सघन भी नहीं है, तो हमने अपने हिसाब से लग लिया। किसान साथियों, सघन विधि जो पहली इसकी पहचान है वो होती है दस बाई दस फीट, यानी जो हमारी लाइन से लाइन की दूरी है वो दस फीट होगी और पौधे से पौधे की दूरी होगी दस फीट। किसान साथियों, एक बार मैं और बताना चाहता हूँ यहाँ पर, जो इसे कहते हैं हम वर्गाकार। जब लाइन से लाइन और पौधे के बीच में समान दूरी हो तो इसे वर्गाकार विधि भी कहते हैं। और वर्गाकार विधि में हमें दिशा का ध्यान नहीं रखने की आवश्यकता होती है। चूंकि मैंने पहले बताया था कि जब भी आपकी लाइन जो बनेगी वो उत्तर दक्षिण दिशाओं में होंगी और जो पौधे होंगे वो पूरब पश्चिम दिशाओं में होंगे। कारण, हर चीज़ का कारण जानने की कोशिश करिए कि लाइन के बीच की दूरी अधिक होनी चाहिए, चूँकि सर्दियों में जो सूरज घूमता है पूरब से पश्चिम की ओर जब जाता है तो मुख्यतः जो हवा धूप उसको मिलती है पौधे को, वो उत्तर दक्षिण की तरफ से आती है। तो अधिकतर सूरज का ढलाव आप देखेंगे तो वो दक्षिण दिशा की तरफ होता है, इसलिए हम इसको कहते हैं कि ये दूरी जो है ना, लाइन से लाइन की दूरी अधिक होनी चाहिए। सघन विधि के बाद आती है अति सघन विधि। अति सघन विधि का मतलब होता है तीन मीटर लाइन से लाइन की दूरी और डेढ़ मीटर आपकी पौधे से पौधे की दूरी। तीन मीटर लाइन से लाइन की दूरी का मतलब यह दस फीट लाइन से लाइन की दूरी, और जो पौधे से पौधा होगा प्रत्येक लाइन में वो लगेगा डेढ़ मीटर पर। ये होती है अति सघन बागवानी। किसान साथियों, तीसरी विधि है जो काफ़ी किसानों ने लगा रखी है, लेकिन अभी किसी ने भी उसकी इकोनॉमिक एनालिसिस कर यह नहीं बताया है, मुझे तो कम से कम नहीं पता चला है या कोई वो बताना नहीं चाहते हैं कि इसमें कितना फ़ायदा होता है, कौन सी विधि का फ़ायदा होता है। अगर मेरा प्रयोग सफल रहा तो मैंने अपने खेत पर तीनों विधि लगाई हुई है और अगले साल के अंत तक, अगले दिसंबर तक मैं आप लोगों को ये बता दूंगा कि इस विधि में सबसे ज़्यादा फ़ायदा है और इस विधि में फ़ायदा नहीं है। ये विधि होती है दो बाई एक मीटर पर, यानी लाइन से लाइन की दूरी दो मीटर और पौधे से पौधे की दूरी एक मीटर। अब आप देखिए, इसे मीडो बागवानी कहते हैं। अब किसान साथियों क्या होता है कि जो हमारी सामान्य विधि से पौधे लगाए हुए हैं, तो जो हमारी पिछली फसल लेने के बाद जो डंडियां चली हैं, शाखाएं हैं, उनको हमें 40 से 60 परसेंट तक काट देना चाहिए। तो जिस मौसम की हम फसल लेंगे, अगर हम बरसात की फसल ले रहे हैं तो फरवरी में हम कटिंग कर देंगे, और अगर हम सर्दियों की फसल ले रहे हैं तो मई में हम कटिंग कर देंगे। और शाखाओं को जो पिछले साल की कटिंग के बाद जो शाखाएं हुई हैं उन्हें 40 से 60 परसेंट तक कहते हैं। ये मैं नहीं कह रहा, ये अनुसंधान प्रपत्रों में लिखा है कि सबसे अधिक अगर आप 50 परसेंट तक कटिंग करते हैं तो सबसे ज़्यादा फलन मिलता है सर्दियों में। अब आते हैं सघन विधि में। किसान साथियों, सघन विधि में दो तरीके बताए गए हैं, लेकिन वो करने कैसे हैं, एक का तो मुझे पता है कि करना कैसे है, दूसरे का अभी तक ये कंफर्म नहीं है कि इसको प्रयोग में कैसे करना है। इसके लिए एक जिन्हें मैं अपना गुरु मानता हूं, मैं उनके पास जाऊंगा जैसे ही लॉकडाउन खुलेगा और उनसे विस्तार में चर्चा करूंगा, चूंकि मैंने सभी प्रश्न इकट्ठे कर लिए और जब मुझे पता चलेगा तब मैं आपसे साझा करूंगा। कई प्रपत्रों में लिखा है कि सघन विधि में जो पिछले साल की शाखाएं हैं उनको हमें 50 परसेंट तक काटने पर अधिक फलन मिलता है, यानी अच्छा फलन मिलेगा। और दूसरा लिखा है कि अगर इनकी कटिंग हम, इस बात को ध्यान से सुनिए, अगर हम सघन विधि के पौधों की कटिंग साल में तीन बार करते हैं, पहली अक्टूबर में, दूसरी फरवरी में और तीसरी मई में, तो हमें अधिक फलन मिलता है। किसान साथियों, 50 परसेंट अगर आप हर साल करेंगे तो आप देखिए कि पौधा कितनी जल्दी मिल जाएगा और वो पौधे से पौधे टच होना पड़ेगा। इसलिए हमें तीन बार करनी है, लेकिन ये तीन बार किस प्रकार करनी है ताकि हमारे पौधे का आकार न बढ़े और दो बाई एक मीटर पर ना मिले या दस बाई दस फीट पर वो ना मिले। ये हम एक अलग उसमें चर्चा करेंगे जो हमारी वीडियो का, जो हमारी अगली वीडियो का विषय होगा उस पर बात करेंगे।
किसान साथियों, सबसे महत्वपूर्ण जो मेरे को लगा है इसमें वो होता है कि हम कब करेंगे। अभी अभी मुझे एक फ़ोन आया था, आज सुबह से कम से कम मैंने तीस फ़ोन अटेंड किया होंगे। अभी फ़ोन आया था, सर मैंने अगस्त में पौधा लगाया था घर के घर में, और मैंने उसको अभी चालीस दिन पहले उसको घर के बाहर लगा दिया, सर वो चल नहीं रहा है। मेरे दो सवाल हैं। भाई कौन से सवाल हैं तुम्हारे? कहने लगा जी मैं इसमें क्या खाद पानी दे दूं। दूसरा सवाल मैंने कहा क्या है? दूसरा सवाल है क्या मैं इसकी कटिंग कर दूं? मतलब मेरी वीडियो देखकर लोग इतने उत्साहित हो गए कि वो अपने अमरूद की किसी ना किसी तरह कटिंग अवश्य करना चाहते हैं। तो मैं उनको ये समझाने चाहता हूँ कि जैसा मैंने इस वीडियो में पहले बताया है कि दो वर्ष तक आपको पौधे का सिर्फ आकार बनाना है। एक मेरे नए मित्र बने हैं जो मेरे नए प्रीमियम ग्रुप के सदस्य हैं, मारू साहब, शब्बीर एफ मारू, नासिक के हैं। उनके तीन हज़ार पौधे हैं, बहुत अच्छे पौधे हैं और उनको ढाई साल हो गए, लगभग तीन साल हो जाएंगे अब नवंबर में उनको। उन्होंने उनके जब उन्होंने फ़ोटो भेजा मुझे कहा त्यागी साहब मुझे बहुत अच्छा लगा आपकी ये देखकर, और वो मेंबर भी बने जो हमारे। तो मैंने उनको कहा आपके पौधे अच्छे हैं लेकिन इनकी कटिंग बहुत गलत हुई हुई है। और इतने मीठे इतने अच्छे आदमी मेरे को लगे कि मुझे ये लगा कि मैं एक बार उनके यहाँ अवश्य। किसान साथियों, जो उत्तर भारत है हमारा, मैं यहाँ पर ये बात करूँ, उत्तर भारत आपके दक्षिण भारत से बिल्कुल अलग है, क्योंकि यहाँ पर सर्दी होती है। उत्तर भारत में मुख्यतः दो फसल ली जाती है। एक है अम्बे बहार, जो मैंने पहले भी बताया था, जो हमें जिसके फल हमें जुलाई अगस्त में मिलते हैं, बरसात में मिलते हैं। दूसरी है हमारी मृग बहार, जिसके फल हमें नवंबर दिसंबर जनवरी तक मिलते हैं। अब यहाँ पर समस्या क्या हुई कि मुझे कुछ लोगों ने कहा सर इसमें दो किस्म के लोग आए। देखिए, कुछ ने पानी रोका हुआ था और पानी रोक रखा था, उनका टाइम हो गया और मैंने उनको कोई प्रॉब्लम नहीं, उन्होंने कटिंग कर दो भाई तुम। अब फरवरी से पानी रोक दिया था, ताव दे रहे थे, तो अब उनकी मई में कटिंग कर दो, कोई समस्या नहीं है। समस्या दो केस में आई, जिनमें से पहला है कि उन्होंने फरवरी में कटिंग कर दी बिना जाने, और जब फरवरी में कटिंग की और पानी और खाद दिया तो नए कल्ले आ गए, और कल्ले आ गए तो बरसात के फूल आ गए। जब उन्होंने मेरी बाहर नियंत्रण की वीडियो देखी तो उन्हें पता चला कि ये तो गलत हो गया हमारे से, हमें तो सर्दियों के फूल लेने हैं। अब वो कहने लगे जी हम सर्दी ये बरसात के फल नहीं चाहते, उन पर फल भी छोटे छोटे आ गए चने के दाने के बराबर। तो वो कहने लगे जी हमें ये फल नहीं लेने, हमें सर्दियों के लेने। एक तो ये वाली समस्या है मेरे सामने जो आई है। दूसरी क्या आई है कि कुछ लोगों ने जिन्होंने ताव दिया हुआ था तो अप्रैल मार्च अप्रैल के मार्च अप्रैल के बीच में बारिश हो गई एक दो बार, उस बारिश हुए से ताव खत्म हो गया और कल्ले निकल आए, और जो कल्ले निकल आए लेकिन उन्हें तो सर्दियों की फसल चाहिए थी, उनको क्या करना है। इन दोनों का हल मैं बताता हूँ।
पहला ध्यान ये रखिए आप, जिन भाइयों को सर्दियों की फसल लेनी है वो फरवरी से पानी बंद कर देंगे, लेकिन पौधा दो वर्ष से बड़ा होना चाहिए। फरवरी से पानी बंद कर देंगे और मई में आप एक मई से लेकर तीस मई तक कटिंग करेंगे। अगर बीस से तीस मई के आसपास करेंगे तो बहुत अच्छा होगा, इसमें कोई समस्या नहीं है। अगर बीच में बारिश हो गई, अगले साल से किसी को यह समस्या नहीं, अगर बीच में बारिश हो गई और कल्ले निकल गए तो जो दो साल से बड़े पौधे हैं आप उनमें या तो केमिकल से कंट्रोल करिए, जो मैंने बाहर कंट्रोल में बताया था, केमिकल डालकर, यूरिया डालकर, नेफ्थलीन एसिटिक एसिड डालकर, या आप जो पोटेशियम आयोडाइड डालकर आप उनको रोकिए या हाथ से तुड़वाइए और फिर कटिंग करिए मई में। इन दो के अलावा कोई और चारा नहीं है आपके पास में। और या ये करिए, इस साल आप बरसात की फसल ले लीजिए, अगले साल से हम देखेंगे। तो किसान भाइयों, किनको कटिंग करनी चाहिए, मैं एक बार फिर सारांश में बताना चाहता हूं कि जिन भाइयों के दो साल से छोटे पौधे हैं, कृपया कर वह उन पर फल न लें और पहली कटिंग ठीक दो लगाने के दो महीने बाद दो फीट से करें, दूसरी कटिंग फिर अगले दो माह बाद करें, तीसरी कटिंग उससे अगले चार माह बाद करें, फरवरी में करें, फिर जून में करें, तो आपको छत्रक बनाना है। ये सब मैंने अपनी वेबसाइट पर जो मैंने एक किताब लिखी है, पौधारोपण और दो महीने की देखभाल या कटाई छटाई खाद और पानी प्रबंधन, आप इनको अवश्य पढ़ें। इसमें ये सब लिखा। जिनके दो साल से बड़े पौधे हो गए वो ये ध्यान रखें, अगर आप सर्दियों की फसल लेना चाहते हैं तो फरवरी से पानी रोक दें और आप मई में कटिंग करिए। बस एक ध्यान रखना है कि जो सर्दियों की फसल लेते हैं, मई में कटिंग के साथ में हम उसमें खाद नहीं डालते। खाद हम तब डालते हैं जब बारिश में हो जाता है। तो मैंने कहीं से ये पूछा है कि मुझे ये बताइए, जो लोग बरसात की फसल लेते हैं वो फरवरी में कटिंग करते हैं, उसी टाइम खाद देते हैं, लेकिन जो सर्दियों की फसल लेते हैं वो मई में कटिंग करते हैं लेकिन खाद एक महीने बाद देते हैं, ऐसा क्यों है? अगर आपके पास इसका उत्तर है तो मुझे दीजिए। अगर आपका उत्तर सही हुआ तो मैं आपके नाम पर एक वीडियो बनाऊंगा। किसान साथियों, ये मैंने समझाने की कोशिश की है अमरूद की कटिंग के बारे में कि क्या है ये, क्यों करनी चाहिए, कब करनी चाहिए और कैसे करनी चाहिए। इसके उत्तर मैंने देने की कोशिश की है। किसान साथियों, आपको ये वीडियो कैसा लगा आप मुझे अवश्य बताएं। उसके दो शब्द मुझे और प्रेरित करते हैं। जो मेरा अगला वीडियो इस पर होगा वो होगा कि कटिंग कैसे करते हैं। अभी भी कुछ लोग कर रहे हैं, जिसको मैं जल्दी ही दो तीन दिन में आपके सामने लाऊं। अगर वीडियो बड़ा हुआ मैं उसको दो भाग में करूंगा, नहीं तो मैं कोशिश करूंगा कि एक ही भाग में पूरा हो जाए। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।